वालेकुम friends, I hope you are doing well. So जैसे कि हमने head and neck anatomy BD volume three को स्टार्ट किया था, ठीक है। फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या किया, Pharynx का इंट्रोडक्शन, उसकी डायमेंशन, ठीक है, और फिर उसी लेक्चर वन की पार्ट बी पार्ट में हमने बाउंड्रीज़ को काफ़ी जो है ना इमेजिन करके मैंने आपको बताया और पढ़ाया, ठीक है। बीडी के वॉल्यूम एक एक लाइन जो है आपको एक्सप्लेन करके बताई। अच्छा, तो अब जो है जैसे कि पार्ट है नोज़ के पीछे जो है Pharynx का जो पार्ट होता है वो नेजोफेरिंग्स होता है, ऑरोफेरिंग्स, Laryngopharynx, ठीक है, लैरिंक्स के पीछे जो है वो Laryngopharynx होगा। तो अब मैं हर पार्ट के बारे में जो है ना डिटेल वीडियो बनाऊंगी। उसके बाद जो है मैं समराइज़ करके जो है टेबल दिया हुआ है ना, ये फिर बाद में आपको समझ आएगा जब मैं आपको पूरा जो है ना विद डायग्राम दिखा दूँ ना, तो देन आपको समझ आएगा, ठीक है। सो इस वजह से पहले जो है मैं Laryngopharynx को पढ़ाऊँगी क्योंकि मुझे वो पसंद है, <laughs> ठीक है, ऐसा नहीं है मतलब पढ़ाते हैं लेरोंगो, पहले Laryngopharynx पढ़ते हैं, ठीक है। वैसे ठीक है, चलो चलते हैं, इसको पहले मैं जूम करूँ, ठीक है। सो Laryngopharynx को मैंने यहाँ पे खोल लिया है, laryngeal part of pharynx. Laryngeal part कौन सा होगा? Laryngopharynx ही होगा ना, देखो मेंशन भी है ब्रैकेट में। तो कोई आपसे कहे laryngeal part, laryngeal पीट <laughs> जो पार्ट मतलब लेरिंक्स के पीछे जो वाला, लैरिंक्स के पीछे वाला जो पार्ट होता है ना, उसे laryngeal part of Pharynx कहते हैं, या हम Laryngopharynx भी कह सकते हैं, ठीक है, जो आप कहना चाहें, आप जो कहेंगे वही हम कहेंगे, ठीक है। सो जो आपको नाम पसंद है वो आप बता दीजिएगा मुझे, ठीक है। इसको मैं जूम कर लूँ पहले, अब ठीक है। अच्छा, this is the lower part of the pharynx, ठीक है। ये, ये बात तो मैंने यार फर्स्ट लेक्चर में आपको बहुत एक्सप्लेन की थी, तो वो बच्चे जिन्होंने फर्स्ट लेक्चर देखा होगा ना, तो अगर मैं सिर्फ Laryngopharynx, अगर मैं Laryngopharynx ना कहूँ, मैं सिर्फ लोअर पार्ट ऑफ Pharynx कहूँ, तो आप क्या समझेंगे? लोअर पार्ट कौन सा होगा? Laryngopharynx होगा ना, और अपर पार्ट कौन सा होगा? नेजोफेरिंग्स होगा। इसके बारे में डिटेल जो है ना मैं समझा चुकी हूँ इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में, जो कि लेक्चर वन था। तो अब ये कह रहे हैं it is the lower part of the pharynx. ये क्या है? Laryngopharynx लोअर पार्ट है Pharynx का, जो कि किसके बिहाइंड होता है? लैरिंक्स के पीछे होगा, इसी वजह से Laryngopharynx कह रहे हैं। It extend from the upper border of the epiglottis, ठीक है। ये कहाँ से एक्सटेंड करता है ये भी ये आपको पता होना चाहिए। खुद सोचे, देखिए एक सेंस वाली बात है। मैंने आपसे कहा लैरिंक्स के पीछे जो Pharynx का पार्ट है वो हमारा Laryngopharynx है। तो आप खुद सोचे कि लैरिंक्स के पीछे, मैंने कहा कि लैरिंक्स के पीछे जो पार्ट है वो हमारा Laryngopharynx है, तो जाहिर सी बात है लैरिंक्स जहाँ से एक्सटेंड होगा वहीं से Laryngopharynx का पार्ट भी क्या होगा। अच्छा, तो मैं आपको क्या बता रही थी कि जो है लैरिंक्स के पीछे वाला पार्ट हमारा Laryngopharynx होगा, ठीक है, आ, होता है, ठीक है। अच्छा, तो खुद सोचिए जब लैरिंक्स के पीछे वाला पार्ट Laryngopharynx है तो मीन जहाँ से लैरिंक्स एक्सटेंड करेगा, जहाँ से लेरिंग्स का होगा कि अपर लेरिंग्स कहाँ से एक्सटेंड करता है, अपर बॉर्डर ऑफ एपिग्लोटिस से lower border of cricoid cartilage तक होता है ना, जैसे हमने लास्ट में लेरिंग्स का जब मैंने इंट्रोडक्शन पढ़ाया था तो आपको बताया था। तो खुद सोचें जो इसके जो होगा ना, जो पाथ होगा लेरिंग्स का, mean upper border of epiglottis से लोअर बॉर्डर ऑफ क्रिकॉइड के, वही Laryngopharynx का होगा, क्योंकि इस खुद कह रहे हैं कि लेरिंग्स के पीछे वाला पार्ट Laryngopharynx होगा, तो same it extend from the upper border of epiglottis to the lower border of cricoid cartilage, ठीक है। जो लेरिंग्स का है वही सेम Laryngopharynx का है, ठीक है, तो इसमें कोई रट्टे लगाने की बात ही नहीं है, ठीक है। अच्छा, इंटीरियर वॉल अगर हम देखें इसकी, तो interior wall present the inlet of the larynx, inlet of larynx होती है, posterior surface of the cricoid and arytenoid cartilage. देखें अगर हम Laryngopharynx की इंटीरियर वॉल देखें, ठीक है, इंटीरियर वॉल देखेंगे तो क्या होगा, आपने लेरिंग्स में मैंने आपको बताया था कि एक वो होता है ना inlet of inlet of larynx होता है, जो कि कौन फॉर्म करता है, एपिग्लोटिस फॉर्म करता है ना। तो वही कह रहे हैं कि ये जो इसका इंटीरियर वॉल होता है ना, किसका, Laryngopharynx का, वो क्या होती है, इनलेट ऑफ the larynx. जाहिर सी बात है अपर बॉर्डर ऑफ एपिग्लोटिस से ये एक्सटेंड कर रहा है, इसका मतलब इसकी इंटीरियर वॉल क्या होगी, इनलेट ऑफ लेरिंग्स होगी ना, जिसमें इंटीरियर वॉल में क्या प्रेजेंट होगा, इनलेट ऑफ लेरिंग्स प्रेजेंट होगा, ठीक है। और क्या होगा, पोस्टीरियर सरफेस होगी किसकी, क्रिकॉइड की और एडेनॉइड की। अच्छा, पोस्टीरियर सरफेस क्रिकॉइड की किस तरह से होती है, मैंने आपसे लास्ट टाइम बताया था, क्रिकॉइड होता है एक रिंग लाइक, रिंग लाइक जिसे हम क्या कहते हैं, क्रिकॉइड कार्टिलेज। अब इस रिंग लाइक में एक आर्च होती है, एक लेमिना होता है, जो ब्रॉड पार्ट होता है वो हमारी आर्च होती है, ठीक है। जो इस तरह का बारीक पार्ट होता है ना, इसे हम कहते हैं आर्च, और ये हमारा, ये क्रिकॉइड कार्टिलेज का इंटीरियर पार्ट है। जबकि पोस्टीरियर पार्ट अगर हम देखें तो वो इस तरह से होता है, इस तरह से ब्रॉड होता है, और इसे हम कहते हैं लेमिना। ये मैं क्रिकॉइड कार्टिलेज का बता रही हूँ, जो कि ऑलरेडी मैं लेरिंग्स के चैप्टर में पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने कहा कि पोस्टीरियर पार्ट जो होता है क्रिकॉइड कार्टिलेज का, अगर यहाँ पे मैं यूँ करके बनाऊँ ना, ये पोस्टीरियर पार्ट है, ये देखिए मतलब ये आर्च है, ये इंटीरियर पार्ट है क्रिकॉइड कार्टिलेज का, ये क्या है, ये पोस्टीरियर पार्ट है जिसे हम लेमिना कह रहे हैं, जो कि ब्रॉड पार्ट है। तो अब पोस्टीरियर सरफेस दिखता है किसका, क्रिकॉइड का। ये जो इतनी कहानी बताई है ना, इस वजह से बताई है कि पोस्टीरियर सरफेस दिखेगा तो कौन सा पार्ट दिखेगा, ब्रॉड वाला, लेमिना वाला पार्ट। और पोस्टीरियर सरफेस पे ही आपको एरेटेनॉइड कार्टिलेज मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि पोस्टीरियर सरफेस पे ही एरेटेनॉइड कार्टिलेज जो है इस तरह से प्रेजेंट हो गए, ठीक है। अच्छा, थायराइड कार्टिलेज क्यों आपको नहीं दिख रहा, क्योंकि खुद सोचे थायराइड इस तरह से होता है, ठीक है। थायराइड का जो पोस्टीरियर पार्ट होता है ना, वो एक स्पेस होता है जहाँ पे डिफरेंट लिगामेंट्स और मसल्स की अटैचमेंट हो रही होती है इस इस वाले पार्ट से, यूँ होता है ये थायराइड। फॉर एग्जांपल ये थायराइड कार्टिलेज है, तो इसका पोस्टीरियर सरफेस जो है ये ओपन हुआ होता है, यहाँ पे कुछ नहीं होता, तो इस वजह से यहाँ पे थायराइड का नाम नहीं आया, ठीक है। तो देखिए मैंने आपको इस तरह से बता भी दिया ये मैं सारा आपको एक इमेजिन करके जो है ना आपको बता रही हूँ, तो ये बहुत अच्छा, बहुत हेल्पफुल लेक्चर है। अगर है तो फिर मुझे बता दीजिएगा, वरना फिर मैं अपनी एनर्जी वेस्ट ना करूँ ना, ठीक है। तो मैंने आपको पूरा बताया कि किस तरह से inlet of larynx, inlet of the larynx क्यों आ रहा है, क्योंकि खुद सोचे अपर हमारा जो एपिग्लोटिस होता है वो यूँ करके रास्ता इनलेट ऑफ लैरिंग्स का वो कर रहा होता है। ये पूरा जो है लैरिंग्स मैं जो है मैं इंशाल्लाह पढ़ाऊँगी जब एपिग्लोटिस का पढ़ाऊँगी ना पार्ट। तो ये इनलेट ऑफ लैरिंग्स हाँ इंटीरियर वॉल में प्रेजेंट होता है किसके, Laryngopharynx में, और साथ में क्या होता है, पोस्टीरियर सरफेस दिख रही होती है इंटीरियर वॉल Pharynx की। फॉर एग्जांपल मैं सही ये यहाँ से यूँ बताऊँ ना, ये मैंने आपसे बताया था Pharynx के आगे क्या होता है, लैरिंग्स होता है, ठीक है। तो Pharynx के आगे ये हमारा क्या है, ये लैरिंग्स है, ये Pharynx है। अब Pharynx के आगे लैरिंग्स है, तो मतलब लैरिंग्स जो है Pharynx से अगर हम देखेंगे तो लैरिंग्स का कौन सा पार्ट हमें दिखेगा, पोस्टीरियर पार्ट दिखेगा ना। तो पोस्टीरियर पार्ट में क्या क्या होगा, पोस्टीरियर सरफेस होगी क्रिकॉइड की, और एरिटेनॉइड कार्टिलेज दिखेगा और इनलेट ऑफ लैरिंग्स दिखेगा। इसमें क्या मुश्किल है, ये हमारा लैरिंग्स है, ठीक है, ये एल लैरिंग्स, ये हमारा Pharynx है, ठीक है। Pharynx के आगे क्या है, लैरिंग्स, ठीक है, मतलब लैरिंग्स के पीछे क्या है, Pharynx. तो मतलब अगर हम फेरीज Pharynx की इंटीरियर वॉल की बात करेंगे तो ये इसकी इंटीरियर वॉल है Pharynx की, और Pharynx की ये वाली पोस्टीरियर वॉल है। तो Pharynx की इंटीरियर वॉल में हमें इनलेट ऑफ लैरिंग्स मिलेगा, और उसकी Pharynx के इंटीरियर वॉल में साथ में क्या मिलेगा हमें, क्योंकि Pharynx के इंटीरियर वॉल लैरिंग्स की पोस्टीरियर वॉल है, तो लैरिंग्स की पोस्टीरियर वॉल और या Pharynx के इंटीरियर वॉल ये एक ही है। तो खुद सोचे कि लैरिंग्स का पोस्टीरियर पोस्टीरियर वॉल है तो उसमें क्या होगा, पोस्टीरियर सरफेस दिखेगी क्रिकॉइड कार्टिलेज की, जो कि लेमिना होगा, उस पर एरिटेनॉइड कार्टिलेज अटैच होंगे, ठीक है। मतलब पोस्टीरियर सरफेस एरिटेनॉइड और क्रिकॉइड कार्टिलेज के नज़र आएंगे, क्योंकि लैरिंग्स के पोस्टीरियर सरफेस पे पोस्टीरियर पार्ट नज़र आएंगे, ठीक है। तो इस वजह से कह रहे हैं कि Pharynx के इंटीरियर वॉल पे हमें क्या मिलेगा, पोस्टीरियर सरफेस मिलेंगे किसके, क्रिकॉइड कार्टिलेज और एरिटेनॉइड कार्टिलेज, और इनलेट और लैरिंग्स दिखेगा, ठीक है। सो ये मैंने आपको बता दिया है, उम्मीद है कि समझ आ गई हो आपको, ठीक है। सो ये मैंने ये कॉपी ले ली है, इसमें मैं आपको सही से ड्रॉ करके दिखा दूँ ना कि वो बुक ऐसी है कि उसे ड्रॉ करती हूँ लेकिन सही स्क्रीन में शायद नज़र नहीं आता। फॉर एग्जांपल देखें, ये हमारे ये एक मस्कुलर ट्यूब है, ठीक है, ये हमारा क्या है, Pharynx, और इसके आगे ये देखें ये लैरिंग्स है, ठीक है। अब ये ऐस ऐसे ही डायग्राम बता रही हूँ, ये लैरिंग्स है, L for larynx, P for P for pharynx. अच्छा, ये ये मैंने लास्ट टाइम लास्ट वाली वीडियो में बताया था ना आपको कि ये क्या है, कौन बता सकता है मुझे ये क्या है? लास्ट वाली वीडियो, वो सॉरी, हाँ लास्ट वाली वीडियो जो मैंने बनाई थी ना वो उसमें बताया था। ये हमारा प्री वर्टिब्रल फेशिया है, ठीक है, प्री वर्टिब्रल फेशिया ये हमारा। और उसके आगे क्या है हमारी, उसके आगे हमारी देखें ये <laughs> वो है सर्वाइकल वर्टिब्री, ठीक है। अच्छा, अब मैं बता रही हूँ, मैंने क्या बताया, ये हमारा लैरिंग्स है, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये हमारा पूरा लैरिंग्स का पार्ट है। तो लैरिंग्स के पीछे जो, लैरिंग्स के पीछे वाला पार्ट, ठीक है, Pharynx का, वो हमारा क्या कहलाएगा, क्योंकि लैरिंग्स के पीछे तो क्या कहलाएगा, Laryngopharynx कहलाएगा ना। तो ये हमारा क्या है, Laryngopharynx, ठीक है। अब खुद सोचे लैरिंग्स के पीछे वाला पार्ट Laryngopharynx है, तो लैरिंग्स का जहाँ तक, जहाँ से स्टार्ट है और जहाँ पे एंड है, सेम वही Laryngopharynx का भी होगा। तो लैरिंग्स का क्या था, हमने लास्ट टाइम जो पढ़ा था कि लैरिंग्स जो है स्टार्ट है अपर पार्ट ऑफ एपिग्लोटिस से lower border of cricoid cartilage. तो सेम Laryngopharynx का भी यही होगा कि वो क्या होगा, अपर पार्ट ऑफ एपिग्लोटिस से एक्सटेंड होगा कहाँ तक, from to lower border of cricoid cartilage. तो Laryngopharynx में आप क्या बोलेंगे कि Laryngopharynx it extend from upper border of upper part of epiglottis cartilage to lower border of cricoid cartilage, Laryngopharynx का ये आ गया, ठीक है। अच्छा, दूसरा मैंने क्या बताया कि उसकी जो, अब ये देखें, ये हमारा Pharynx है, हम Pharynx की बात कर रहे हैं, Pharynx पढ़ रहे हैं ना, चैप्टर फोर्टीन पढ़ रहे हैं हम, क्या पढ़ रहे हैं, चैप्टर फोर्टीन। अच्छा, अब मैं बता रही हूँ कि ये वाली वॉल जो है ना, ये ये पोस्टीरियर वॉल है, किसकी, Pharynx की ना, Pharynx की पोस्टीरियर वॉल है। और ये वाली जो वॉल है, ये वाली, ये कौन सी वॉल है, ये इंटीरियर वॉल है, किसकी, Pharynx की, Pharynx की है ना। अच्छा, इसी तरह से ये लैरिंग्स की अगर बात करें तो लैरिंग्स की ये वाली इंटीरियर वॉल है, इंटीरियर मीन जो सामने वाली है और पोस्टीरियर मीन जो पीछे वाली है। और लैरिंग्स की ये वाली जो है ना, ये वाली, ये क्या है, ये पोस्टीरियर वॉल है। तो इसका मतलब लैरिंग्स की जो पोस्टीरियर वॉल है ना, लैरिंग्स की जो पोस्टीरियर वॉल है ये वाली, ये Pharynx की इंटीरियर वॉल है। समझ आई है मेरी बात जो मैं बताना चाह रही थी कि जो लैरिंग्स की पोस्टीरियर वॉल है ना, वो हमारी Pharynx की इंटीरियर वॉल है, क्योंकि हमारा Pharynx जो है वो लैरिंग्स के पीछे होता है, ठीक है। तो अब खुद सोचें, Pharynx की जो इंटीरियर वॉल में क्या क्या प्रेजेंट होगा, इनलेट ऑफ लैरिंग्स होगा, ठीक है, इनलेट ऑफ लैरिंग्स होगा, ठीक है, क्योंकि लैरिंग्स के पोस्टीरियर व्यू पे इनलेट ऑफ लैरिंग्स होता है, तो इस तरह से Pharynx के इंटीरियर वॉल से इनलेट ऑफ लैरिंग्स प्रेजेंट होगा, ठीक है। और साथ में क्या होगा, अगर हमसे कोई पूछे कि इंटीरियर वॉल Pharynx में क्या क्या होता है, तो हम क्या सोचेंगे, यार लैरिंग्स के पोस्टीरियर वॉल में क्या होता है, इनलेट ऑफ लैरिंग्स, तो इसका मतलब इनलेट ऑफ लैरिंग्स और क्या होता है, और होता है आ, उसके पोस्टीरियर पार्ट में लैरिंग्स के पोस्टीरियर सरफेस होगी, किसकी, क्रिकॉइड कार्टिलेज की, ठीक है, क्रिकॉइड कार्टिलेज की पोस्टीरियर सरफेस होगी और एरेटेनॉइड कार्टिलेज होगा। तो इसका मतलब, इसका मतलब Pharynx के इंटीरियर वॉल में क्या होगा, posterior surface of cricoid cartilage, ठीक है, जो कि ब्रॉड पार्ट होगा, लेमिना वाला पार्ट, और एरेटेनॉइड कार्टिलेज होंगे और इनलेट ऑफ लेरिंग्स होगा, क्योंकि जो लेरिंग्स की पोस्टीरियर वॉल है ना वो हमारी Pharynx की इंटीरियर वॉल है। समझ आई? लेरिंग्स की पोस्टीरियर वॉल का अगर आपसे कोई पूछेगा तो वो इनलेट ऑफ लेरिंग्स, और दूसरा क्या होगा हमारे पास, posterior surface of cricoid cartilage and arytenoid cartilage होंगे वहाँ पे। अगर कोई इंटीरियर सरफेस का पूछेगा तो same inlet of larynx, interior wall किसकी, Pharynx की अगर पूछेगा तो सेम पोस्टीरियर वॉल जो होगी ना लेरिंग्स की, सेम वही इंटीरियर वॉल Pharynx की होगी, और उसमें क्या होंगे, इनलेट ऑफ लेरिंग्स होंगे, पोस्टीरियर सरफेस होगी क्रिकॉइड की, और एरेटेनॉइड कार्टिलेज वहाँ से दिखेंगे, ठीक है। तो ये इसमें यही लिखा है कि this the lower part of the pharynx situated behind the larynx, it extend from the upper border of the epiglottis to the lower border of cricoid cartilage. और ये इंटीरियर वॉल, इंटीरियर वॉल में क्या प्रेजेंट होता है, inlet of the larynx present होता है, जो कि मैंने आपको बता दिया। और पोस्टीरियर सरफेस होती है क्रिकॉइड एंड पोस्टीरियर सरफेस होती है क्रिकॉइड, और क्या होता है, एरेटेनॉइड कार्टिलेज होता है, ठीक है। सो ये था बेसिक। ये क्या है, इसमें क्या है, ये क्या दिखाना चाह रहे हैं, capsule shows stratified squamous non keratinized epithelium, its oral aspect, the epithelium form crypts and not differentiated crypts and medulla. ये कह रहे हैं कि कैपिलरीज है, ये लिम्फॉइड फॉलिकल्स है, ये स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम है हमारी, ठीक है, और ये क्रिप्ट है। सो, ये हम बाद में पढ़ेंगे, पहले हम ये पढ़ लेते हैं, इसमें कोई ज़्यादा नहीं है। अच्छा, उसके बाद ये देखें, posterior wall is supported mainly by the posterior wall is supported में। अब ये तो हमने इंटीरियर वॉल की बात कर ली है, जो मैंने यहाँ पर, यहाँ पे आपको कहानी बताई ना, पोस्टी, अ, किसकी बात, किसकी बात बताई मैंने आपको, इंटीरियर वॉल किसकी, Pharynx की, कि उसमें इनलेट ऑफ लेरिंग्स होता है और पोस्टीरियर सरफेस रिक्वायर्ड और एरेटेनॉइड कार्टिलेज होता है, ठीक है। अब इंटीरियर वॉल की तो बात हो गई, अब हम पोस्टीरियर वॉल की बात करते हैं किसकी, Pharynx की। तो करते हैं, कहाँ गया, ठीक है, ये रहा, थोड़ा सा इसको जूम कर लें हम, ठीक है। Posterior wall is supported mainly by the fourth and fifth cervical vertebrae. अब जब पोस्टीरियर वॉल होती है ना, आ, किसकी, Pharynx की, वो किससे सपोर्टेड हो, होती है, मेनली फोर्थ और फिफ्थ सर्वाइकल वर्टिब्री से, ठीक है। अगर आप पार्टली देखें तो थर्ड एंड सिक्स वर्टिब्री से आपको पता होना चाहिए। खुद सोचें, Pharynx के पीछे मैंने आपको क्या बताया था, एक प्री वर्टिब्रल फेशिया होती है और क्या होती है, सर्वाइकल वर्टिब्रल बॉडीज होती है, ठीक है। तो पोस्टीरियर वॉल में क्या होगी, सर्वाइकल वर्टिब्रल बॉडीज हो गई ना, तो वही कह रहे हैं कि पोस्टीरियर वॉल जो है सपोर्ट होती, अ, मिलती है किससे, फोर्थ और फिफ्थ से, मेनली फोर्थ और फिफ्थ से।
और पार्टली किससे मिलती है? थर्ड एंड सिक्स से, ठीक है। In this region the posterior wall of the pharynx is form by the superior, middle and inferior constrictor of the pharynx. जो पोस्टीरियर वॉल होती है ना वो बनती किससे है? पोस्टीरियर वॉल किससे बनती है? Pharynx के मसल से। कौन से मसल है? Superior constrictor muscle, middle constrictor and inferior constrictor of the pharynx, ठीक है। इन मसल से पोस्टीरियर वॉल बनती है, लेकिन सपोर्ट जो होती है ना वो किससे होती है? Fourth and fifth cervical vertebrae से और मेनली थर्ड एंड सिक्स से। इसमें ज़रा मैं आपको दोबारा से बता दूं, ये मैंने आपको बताया था ना कि हमारा Pharynx का पार्ट है, ये प्री वर्टिब्रल फेशिया है, ये सर्वाइकल वर्टिब्री, सर्वाइकल वर्टिब्रल बॉडीज़ है। तो अब ये कह रहे हैं कि Pharynx का जो पोस्टीरियर पार्ट है वो थ्री मसल्स से, Pharynx के अपने ही मसल्स होते हैं, superior, inferior, middle constrictor muscles, उससे फॉर्म होती है। लेकिन सपोर्ट जो होती है वो किससे होती है? मेनली जो सपोर्ट होती है पोस्टीरियर वॉल, वो होती है supported C four and C five से मेनली, मेनली अगर हम बात करें। अगर हम पार्टली बात करें, पार्टली होती है सी थ्री एंड सिक्स से। तो ये बात है। देखो मेरी राइटिंग बहुत गंदी है, I hope कि समझ आ रहा हो। अच्छा, the lateral wall present are depression. अब पोस्टीरियर वॉल की भी बात कर ली, इंटीरियर वॉल की भी बात करी बहुत डिटेल में। अब हम कह रहे हैं लेटरल वॉल Pharynx की जो कि प्रेजेंट हो-, प्रेजेंट होती है, उसमें एक डिप्रेशन जिसे हम कहते हैं पायरीफॉर्म फोसा, ठीक है, on, on each side of the inlet of the larynx. और ये जो पायरीफॉर्म फोसा होती है ना, ये इनलेट ऑफ लैरिंक्स की ईच साइड पे होती है, ठीक है। 14.18 में देखने को कह रहे हैं, वो मैं आपको पहले दिखा, बाद में दिखा दूंगी, पहले मैं आपको समझा देती हूँ कि लेटरल वॉल किस तरह से पायरीफॉर्म फोसा आपको नजर आएंगे, वो मुझे बनाना पड़ेगा। The fossa is bounded medially, ठीक है, इसका मतलब पहले आपको बताते हैं, उसके बाद उसकी बाउंड वो बताएंगे कि किससे बाउंड होती है, क्या होता है, ठीक है। तो अब लेटरल वॉल का ज़रा मैं यहाँ पे बता दूँ, ठीक है। इंटीरियर वॉल के बारे में मैंने आपको बहुत डिटेल में बता दिया, पोस्टीरियर वॉल बता दी Laryngopharynx की, और इस तरह से बताया है कि आप लोगों को जो है ना याद हो गया होगा। देखें ये हमारा लैरिंक्स है, लैरिंक्स के पीछे क्या होता है? Pharynx होता है ना, तो ये हमारा Pharynx है, ये इस तरह से Pharynx है। उफ यार, ठीक है, ये Pharynx है। अब ये जो डिप्रेशन आपको नज़र आ रही है ना, ये वाली डिप्रेशन, ये साइनस या फोसा कह लें, ये हमारा है पायरीफॉर्म फोसा, ये पायरीफॉर्म साइनस कह लें, ठीक है। ये Pharynx का पार्ट है पूरा। ये जो डिप्रेशन है इसे पायरीफॉर्म साइनस या पायरीफॉर्म फोसा कहते हैं। तो ये आपको दिख नहीं रहा, ये लेटरल वॉल, लेटरल वॉल में क्या है, आपको पायरीफॉर्म साइनस नज़र आ रहे हैं ना, ये Pharynx है पूरा। ये Pharynx की जो वॉल कहलाती है, ये कहलाती है फेरेंजियल वॉल, ठीक है, पोस्टीरियर फेरेंजियल वॉल, ठीक है, ये पूरी पोस्टीरियर फेरेंजियल वॉल है। अच्छा, और ये वाला जो है, ये वाला पार्ट क्या कहलाता है, ये ये हमारा पायरीफॉर्म फोसा है, ठीक है। तो ये जो डिप्रेशन है ये हमारी पायरीफॉर्म साइनस है और ये इसकी वॉल है। ये यहाँ पे ये जो पार्ट है ये पोस्टीरियर क्रिकॉइड एरिया है हमारा, ठीक है, और ये पायरीफॉर्म साइनस है। तो बस मैं आपको ये दिखाना चाहिए थी कि हमारा लैरिंग्स है, लैरिंग्स के पीछे Pharynx होता है और इसकी जो लेटरल वॉल में एक डिप्रेशन होती है जिसे पायरीफॉर्म साइनस या फोसा कहते हैं, और ये वो फेरेंजियल क्रिकॉइड एरिया, ये फेरेंजियल पोस्टीरियर फेरेंजियल वॉल है हमारी, ठीक है। तो अब ये डिप्रेशन का बता रहे हैं कि ये हमारे पायरीफॉर्म साइनस लेटरल वॉल में शो होता है कि the lateral wall present depression, जिसे मैंने बता दिया कॉल्ड दी पायरीफॉर्म फोसा या pyriform sinus, one of each side of the inlet of larynx होता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं देखती हूँ अगर दिखाया है फोर्टीन पॉइंट वन एट में ना, ये रहा, ये आपको दिख रहा है पायरीफॉर्म फोसा, ये ये देखिए पायरीफॉर्म फोसा दिखाया हुआ है, और ये लेरेंजियल इनलेट, वो कह रहे हैं ना कि पायरीफॉर्म फोसा ईच साइड पे होता है इनलेट ऑफ लैरिंग्स के, ठीक है, लेरेंजियल इनलेट्स के ईच साइड पे पायरीफॉर्म फोसा आपको दिख रहा है, ठीक है। देखिए Laryngopharynx की बात की जा रही है, उसमें हमने लेरेंजियल इनलेट्स देखा और सेकंड क्या देखा हमने, पायरीफॉर्म फोसा देखा, ठीक है। तो Laryngopharynx में देखा हमने जो देखा वो मैंने आपको दिखा भी दिया यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, the fossa is bounded medially by the aryepiglottic fold. अब ये जो फोसा होता है ना, ये बाउंडेड होता है मीडियली। मीडियली किससे बाउंड होता है? अराई एपिग्लोटिस फोल्ड से, ठीक है। And laterally thyrohyoid cartilage, thyroid cartilage से एंड थायरोहाइड मेम्ब्रेन से दिखाती हूँ मैं। बीनीथ दी म्यूकोसा ऑफ, ठीक है। अब मैं पहले आपको ये दिखा दूँ, ये देखें, ये हमारा पोस्टीरियर व्यू है, ठीक है, पोस्टीरियर व्यू है पायरीफॉर्म फोसा का। अगर हम जो है after remove the laryngeal nerve in shown on left side, ठीक है। अभी पायरीफॉर्म फोसा का क्या है, पोस्टीरियर व्यू है। अभी देखिए पायरीफॉर्म फोसा, ये हम पोस्टीरियर व्यू दिखा रही हूँ, ये एपिग्लोटिस है, ये पायरीफॉर्म फोसा है। अब देखें पायरीफॉर्म फोसा मीडियली किससे कनेक्ट है, ये क्या नजर आ रहा है, ये अराई एपिग्लोटिस फोल्ड है। मीडियली देखें, मीडियल में, मीडियल में इसके क्या आ रहे हैं, अराई एपिग्लोटिस फोल्ड आ रहा है ना, तो यही कह रहे हैं कि pyriform fossa medially aryepiglottic fold से कनेक्ट होती है। और लेटरली अगर आप देखें पायरीफॉर्म फोसा के लेटरल में देखें कि थायरोहाइड मेम्ब्रेन है, ये हमारी हायोइड बोन है, हायोइड बोन, और ये हमारी क्या है, ये क्या है, थायराइड कार्टिलेज है, थायराइड कार्टिलेज, और ये थायरोहाइड मेम्ब्रेन, थायराइड से हायोइड बोन तक, मीन थायराइड पे ओरिजिन है और हायोइड पे इंसर्शन, थायराइड मेम्ब्रेन जहाँ पे इसमें थिकनेस होती है तो ये वो बन जाता है मस वो लिगामेंट्स, ठीक है। तो अब ये मेम्ब्रेन को शो करें कि थायरोहाइड मेम्ब्रेन लेटरली क्या हो रही है, थायरोहाइड मेम्ब्रेन दिख रही है और थायराइड कार्टिलेज दिख रहा है। और मीडियली क्या है, पायरीफॉर्म फोसा मीडियली किससे बाउंडेड है, अराई एपिग्लोटिस फोल्ड से, और लेटरली थायरोहाइड मेम्ब्रेन से, और ये यहाँ पे ये थायराइड कार्टिलेज है, ठीक है, सो ये बताने की कोशिश की जा रही है। अच्छा, beneath the mucosa, beneath the mucosa of fossa, अगर हम beneath the mucosa of fossa there lie the internal internal laryngeal nerve. अब ये कह रहे हैं कि फोसा जो है ना, पायरीफॉर्म फोसा, उसके नीचे जो म्यूकोसा के नीचे, म्यूकोसा जो लेयर है ना उसके नीचे क्या लाई करती है, इंटरनल लेरिंजियल नर्व लाई करती है। ठीक है, वो किस तरह से इंटरनल लेरिंजियल नर्व जो है ना ये थायराइड मेम्ब्रेन को या ये पियर्स करती है, इंटरनल लेरिंजियल नर्व पियर्स करती है किसको, सबसे पहले तो ये पियर्स करती है, मीन ये किससे गुजरती है, थायराइड मेम्ब्रेन से। उसके बाद ये रन करती है किस में, पायरोफॉर्म फोसा, और फिर रीच करती है अल्टीमेटली किस में, लेरिंग्स में। या आपने लेरिंग्स में पढ़ा होगा या मैं पढ़ाऊंगी कि इंटरनल लेरिंजियल नर्व्स का वहाँ पे हम डिटेल में पढ़ेंगे जो कि लेरिंग्स तक जाती है। और ये किसको पेयर करती है, थायराइड मेम्ब्रेन को, फिर पायरोफॉर्म साइनस को, इस तरह से ये लेरिंग्स में रीच कर जाती है। तो वही यही कह रहे हैं कि इंटरनल लेरिंजियल नर्व जो है ना वो क्या होती है, बीनीथ दी म्यूकोसा।